ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, पिछले हफ्ते तीन फरवरी को भारत में थिएटर में रिलीज हुई Knock at the Cabin का Review करना मुझसे छूट गया था। भारत में इसे केवल अंग्रेजी में रिलीज किया गया है, हिंदी में डब नहीं किया गया। Film के राइटर और डायरेक्टर है M Night Shyamalan. Film 2018 की पॉल जी ट्रेम्बले की novel The Cabin at the End of the World पर यह Film आधारित है। M Night Shyamalan की पिछली पांच फिल्मों के हमने Review किए हुए हैं। सबसे पहले तो the sixth sense, जो उनकी अब तक की सबसे बेस्ट Film हम जिसे कह सकते हैं। उसके बाद अनब्रेकेबल, स्प्लिट, ग्लास और उनकी पिछली Film ओल्ड। ओल्ड की अगर हम बात करें M Night Shyamalan की पिछली Film, तो उसका आइडिया बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। बहुत सारे एक्साइटमेंट के साथ मैं Film देखने के लिए गया था, पर ओवरऑल Film ने बहुत ज़्यादा निराश किया था। और इसके अलावा भी M Night Shyamalan की पिछली छः सात फिल्में अगर हम देखें, उनमें से स्प्लिट और ग्लास को अगर हम छोड़ दें तो बाकी फिल्मों ने भी हमें थोड़ा बहुत निराशी किया था किया है। तो बिल्कुल ज़ीरो एक्सपेक्टेशंस के साथ मैं इस Film को देखने के लिए गया था। देखिए, अभी शुरुआत में बिना कोई स्पॉयलर्स दिए Film का मेरा अनुभव कैसा रहा वो मैं आपको बताऊंगा और उसके बाद में फिर हम कहानी के बारे में चर्चा करेंगे। पहले मैं आपको बता दूंगा कि इसके आगे स्पॉयलर्स आने वाले हैं। तो Film की शुरुआत बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में होती है। शुरुआत को जो आधा घंटा है वो काफ़ी ज़्यादा इंटेंस है और अगर आपने ट्रेलर नहीं देखा है तब तो ये सारी बातें आपको और भी ज़्यादा बिल्कुल शॉक कर देंगी। आप चौंक जाएंगे ये सब देखकर कि भाई ये क्या हो रहा है, आखिर इसके पीछे क्या रीज़न है, ये चल क्या रहा है। अगर आपने ट्रेलर नहीं देखा है तो, क्योंकि ट्रेलर में ट्रेलर में उन्होंने बहुत सारी बातें रिवील कर दी है। जो सबसे मुख्य जो ट्विस्ट है वो शुरुआत के लगभग आधे घंटे में हमें पता चल जाता है और उसके बाद में फिर कहानी में वैसी कुछ खास प्रोग्रेस नहीं होती। एक ही बात बार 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 फिर रिपीट होती रहती है और एंडिंग में भी कुछ बहुत आपको आउट ऑफ the box या बिल्कुल आपने सोचा ही नहीं हो, हाँ, ऐसा कुछ आपको एंडिंग में रिवील होगा, आ, ये आप एक्सपेक्ट मत करना। पर Film एंगेजिंग है, हम शुरुआत से अंत तक देख पाते हैं। और आ, बिल्कुल M Night Shyamalan की जो पिछली Film है ओल्ड, उसकी अपेक्षा तो मैं इसे काफ़ी बेटर कहूँगा। हालांकि उन्होंने यहाँ पर जो कपल दिखाया है वो गे है, जो उन्होंने ट्रेलर में रिवील कर दिया था, और उन्होंने एक छोटी बच्ची को अडॉप्ट किया हुआ है और अभी वे उस बच्ची के पेरेंट्स हैं। देखिए, कोई अपने personal लाइफ में वो किसके साथ रिलेशनशिप में रहना चाहता है, किसके साथ शारीरिक संबंध बनाना चाहता है, वो एक अलग विषय है, वो उसका व्यक्तिगत जीवन है। पर किसी बच्चे को अडॉप्ट करना, इसका मैं बिल्कुल भी समर्थन नहीं करता। एक बच्चे के लिए माँ और पिता दोनों की ही आवश्यकता होती है। पिता की कठोरता, माँ का प्रेम, बच्चे के लिए दोनों की ही बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो ये जो बात उन्होंने एक प्रकार से नॉर्मलाइज करने का प्रयास किया है, ये बात मुझे बिल्कुल भी, ट्रेलर जब मैंने देखा था तभी मुझे ये बात पसंद नहीं आई थी।
और Film को भी अगर हम देखें तो एक प्रकार से इसके बारे में भी कुछ वो कहने का प्रयास करती है। जो कुछ भी बैकग्राउंड में भी जो कुछ ये चल रहा है, जो ये चार लोग यहाँ पर आए हुए हैं, इसके पीछे भी वो इसी बारे में कुछ कहने का प्रयास कर रहे हैं, सेक्सुअल लिबरेशन के ऊपर ही। वो हम स्पॉइलर वाले पार्ट में इसके बारे में चर्चा करेंगे। ओवरऑल अगर आप एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर या हॉरर समझकर ये Film देखने के लिए जा रहे हैं तो ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखना। शुरुआत का आधा घंटा आपको पसंद आएगा और एक बार जो वो सस्पेंस रिवील हो जाता है तो उसके बाद में बस आप Film देख पाएंगे। टेक्निकली Film वेल मेड है, सिनेमेटोग्राफी आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित करेगी, पर इससे ज़्यादा फिर आप कुछ एक्सपेक्ट मत करना। तो ये हो गया बिल्कुल स्पॉइलर फ्री Review. अब रेटिंग भी हम यहीं पर दे देते हैं। मैं Knock at the Cabin को दूंगा six out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो Film में कोई न्यूडिटी नहीं है, पर अडल्ट थीम है। गे कपल उन्होंने Film में दिखाया है और उसके द्वारा एक बच्ची को अडॉप्ट किया गया है, ये भी उन्होंने Film में दिखाया है। और इसके साथ ही Film में वायलेंस भी है। ए सर्टिफिकेट के साथ इसे भारत में थिएटर में रिलीज़ किया गया है। चलिए अब कहानी के बारे में हम चर्चा करते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा, ट्रेलर में ही उन्होंने लगभग काफ़ी सारी कहानी के बातों को रिवील कर दिया था। एक बिल्कुल सुनसान ऐसे जंगल में एक कॉटेज है जहाँ पर एक गे कपल उनके द्वारा अडॉप्ट की गई बच्ची के साथ में छुट्टियां मनाने के लिए आए हुए हैं। और अचानक से इन उनकी छुट्टियों के बीच में वहाँ पर चार लोग आते हैं। डेव बटिस्टा का जो कैरेक्टर है वो उनका लीडर है और उसके साथ में और तीन लोग हैं और वे इस घर पर एक प्रकार से हमला कर देते हैं। इसके बाद में वे घर में घुस जाते हैं, ये भी उन्होंने ट्रेलर में बता दिया था। इसके बाद वो उनके सामने क्या शर्त रखते हैं ये भी बता दिया था कि भाई अपोकलिप्स, पूरी दुनिया नष्ट होने वाली है और अगर तुम्हें दुनिया नष्ट होने से बचाना है तो तुम तीनों में से किसी एक को मरना होगा। तुम तीनों में से किसी एक को अपनी स्वेच्छा से अपना बलिदान देना होगा और ये उन तीनों को ही तय करना है, ये चारों वो तय नहीं कर सकते। और ऐसा अगर होगा तभी ये दुनिया नष्ट होने से बच सकती है। और इसके बाद में फिर जब ये चारों उनसे पूछते हैं पहली बार कि भाई क्या तुम में से कोई एक अपनी स्वेच्छा से बलिदान देने के लिए तैयार है, वो तीनों मना कर देते हैं, नहीं, हम तो नहीं देंगे। तो इसके बाद में फिर उन चारों में से सबसे पहला जो व्यक्ति है रूपर्ट ग्रिंट, हैरी पॉटर में जिस जिन्होंने रॉन वीज़ली का कैरेक्टर प्ले किया था, तो सबसे पहले वो अपने आप को वहां पर मार देता है। और उसके बाद में फिर एक एक करके इन चारों में से एक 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 व्यक्ति अपने आप की वहां पर उन तीनों के सामने हत्या कर देता है। हर बार वे पूछते हैं कि क्या तुम तीनों में से कोई एक मरने के लिए तैयार है, वो नहीं कहते हैं। और उसके बाद में फिर अगला व्यक्ति अपनी अपने आप को वहां पर मार देता है। और इसी बात को लगभग उन्होंने पचास पचपन मिनट तक उन्होंने खींचा है, पर चारों के चारों ही हमें लगभग पंद्रह बीस मिनट के बाद पता चलता है कि भाई ये किसी को हर्ट नहीं करने वाले, ये किसी को नुकसान नहीं पहुंचाने वाले, क्योंकि वो तो शांति से पूछ रहे हैं कि क्या क्या भाई तुम तीनों में से कोई एक मरने के लिए तैयार है क्या स्वेच्छा से अपना बलिदान देने के लिए, बस इससे ज़्यादा वो उनको हर्ट नहीं करेंगे। ये जब हमें शुरुआत के 20-25 मिनट तक के बाद पता चल जाता है तो उसके बाद तो फिर हमारे अंदर का डर ही निकल जाता है कि भाई अब तो ठीक है, मतलब वो केवल पूछेंगे, ये लोग मना करेंगे और उसके बाद में फिर वो अपने आप को ही मार देंगे, इससे ज़्यादा कुछ अलग से ऐसा कुछ होगा नहीं। एंडिंग में जाकर हो सकता है कि कुछ बहुत बड़ा अलग से ट्विस्ट हमें देखने को मिल जाए, या ये जो कुछ भी प्रलय वगैरह आने वाला है ये वो बता रहे हैं, दुनिया नष्ट होने वाली है, इसकी सच्चाई क्या है वो हमें एंडिंग में पता चलेगी। और बस यही एक बात हमें बांध कर रखती है कि भाई इस प्रलय की सच्चाई आखिर क्या है, क्या दुनिया सच में नष्ट हो रही है? क्योंकि बीच बीच में हर एक व्यक्ति जब अपने आप को उन चारों में से मारता है उससे पहले वे न्यूज़ पर रिपोर्ट भी दिखाते हैं कि देखो यहाँ पर सुनामी आ रही है, देखो यहाँ पर कोई भयानक ऐसा कोई कोरोना जैसा वायरस फैल गया है और लोग मरते जा रहे हैं, और देखो यहाँ पर हवाई जहाज गिरते जा, मतलब कुछ कुछ एक एक थोड़े थोड़े समय के बाद में वो न्यूज़ रिपोर्ट्स चलाकर दिखाते हैं। हालांकि फिर भी हमें अंदर से हमें भी विश्वास नहीं होता, ऐसा लगता है कि यार ये चारों अभी अटैक करने के उद्देश्य से ही यहाँ पर आए हुए हैं, तो हो सकता है कि उन्होंने कुछ वहाँ पर छेड़छाड़ की हुई हो और कुछ रिकॉर्डेड वीडियोस वो वहाँ पर टीवी के माध्यम से चला रहे हो। इस प्रकार के विचार हमारे मन में आते हैं क्योंकि उन उस बस टीवी में जो चित्र हमें दिख रहे हैं, जो न्यूज़ रिपोर्टिंग हमें दिख रही है, वो रियल है या नहीं, इसको लेकर भी हमारे मन में काफ़ी सारा संदेह होता है। पर फिर फिल्म के एंडिंग में जाकर हमें पता चलता है कि भाई ये तो सब कुछ रियल में हो रहा है। वो जब घर के बाहर आते हैं, ये गे कपल, वो, वो बच्ची, वो सब जब घर के बाहर आते हैं डेव बटिस्टा के कैरेक्टर के साथ में, तो वहां पर हम देखते हैं कि भाई सच में हवाई जहाज ऐसे धरती पर गिर रहे हैं, पूरा आकाश काला काला हो गया है, बादल से भर आया है और तेज हवाएं चल रही है, बिजली गिर रही है और दुनिया बिल्कुल जैसे बिल्कुल दुनिया का अंत अभी निकट आ गया है। और इसके बाद में फिर वो जो गे कपल है उनमें से एक व्यक्ति स्वेच्छा से अपना बलिदान देने का निर्णय लेता है और फिर सब कुछ, सारी जो परिस्थिति है वो फिर से नॉर्मल हो जाती है। <laughs> तो यही फिल्म के एंडिंग में उन्होंने रिवील किया है। अब देखिए ये फिल्म क्या कहने का प्रयास करती है इसके बारे में अगर हम सोचें तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर रिवर्स साइकोलॉजी का यूज़ किया है। जिस नॉवेल पर जिन्होंने ये कहानी लिखी हुई है उन्होंने एक प्रकार से रिवर्स साइकोलॉजी का यहाँ पर यूज़ किया है। मतलब जो बात आपको किसी को कहनी है, बतानी है, वो अगर सीधे तरीके से नहीं समझ रहा तो उसको एक प्रकार से रिवर्स साइकोलॉजी का यूज़ करके या उसके बिल्कुल एक्सट्रीम अपोजिट जा, जाकर उसके सामने वैसी परिस्थिति क्रिएट कर दो, वो बता दो और फिर उससे प्रश्न पूछो, तो हो सकता है कि वे आप जो चाहते हैं वो उत्तर सामने वाले से मिल जाए। जैसे कि अभी एक गे कपल है, उन्होंने एक बच्ची को अडॉप्ट किया हुआ है और जो लोग इसका विरोध करते हैं तो एक प्रकार से फिल्म उनको ये कहने का प्रयास करती है कि भाई वो आ, अगर इस दुनिया को तुम्हें बचाना है तो तुम तीनों में से किसी एक को मरना होगा, गे कपल और उनके द्वारा अडॉप्ट की गई बच्ची। तो स्वाभाविक सी बात है, कोई भी सामान्य, कोई भी समझदार व्यक्ति ये कहेगा कि भाई आ, ये जो तुम्हारी कपोल कल्पित बात है दुनिया नष्ट होने की, ऐसा तो कुछ होने वाला है नहीं। इन लोगों के जीवन से ज़्यादा तुम्हारी इस कपोल कल्पित बात का महत्व है क्या? ऐसा थोड़ी ना होने वाला है, दुनिया थोड़ी ना नष्ट होने वाली है, जीने दो उनको, क्या प्रॉब्लम है, वो जी रहे हैं अपनी लाइफ में तो जीने दो वैसे जैसे वो जी रहे हैं। कोई भी सामान्य समझदार व्यक्ति बिल्कुल उसका रिएक्शन इसी प्रकार का होगा। पर Film के एंडिंग में ये दिखाया है कि भाई दुनिया तो सच में नष्ट हो रही है <laughs> तो उनमें से किसी एक को तो अपने आप को स्वेच्छा से बलिदान दे देना चाहिए था। पर ये एक एक्सट्रीम ऐसी अपोजिट अनरियलिस्टिक ऐसी सिचुएशन उन्होंने यहाँ पर दिखाई है। स्वाभाविक सी बात है, कोई भी ये देखेगा तो वो ये तो विश्वास नहीं करेगा ना कि भाई अब ये गे कपल है, उनके साथ में एक बच्ची को अडॉप्ट किया है, क्या इस कारण से कोई दुनिया नष्ट होने वाली है क्या? वो जो जैसा जी रहे हैं वो जिएंगे तो कुछ होने वाला तो है नहीं, दुनिया तो नष्ट होने वाली है नहीं, तो जीने दो, क्या प्रॉब्लम है इस बात से? तो ये एक, एक प्रकार से रिवर्स साइकोलॉजी का यहाँ पर लेखक ने उपयोग किया है, जो वो बात कहना चाहते हैं या एलजीबीटीक्यू एजेंडा को वो जो सपोर्ट करना चाहते हैं, सेक्सुअल लिबरेशन का वो जो सपोर्ट करना चाहते हैं, उसके लिए उन्होंने रिवर्स साइकोलॉजी का यूज़ किया है, ऐसा लगता है। बाकी आपको क्या लगता है कि Film की कहानी के माध्यम से उन्होंने क्या कहने का प्रयास किया है या Film का उद्देश्य क्या है, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।